हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं बहुत ही डिलीशियस रेसिपी लेके आई हूँ, प्याज की रेसिपी, क्योंकि सब्ज़ियाँ समझ में नहीं आती हैं डेली डेली क्या बनाए तो कुछ चटपटा सा अलग सा कुछ बनाया जाए। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने लच्छा पराठा और प्याज की बढ़िया चटपटी सब्ज़ी बनाई है। तो आप बोल भी देखोगे खा के इतना टेस्ट और यम्मी लगेगी कि आप बता ही नहीं सकते, इतनी बढ़िया रेसिपी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सरसों का तेल ले लिया है तो तीन से बड़े चम्मच मैंने सरसों का तेल लिया है, जिसमें एक आधा टेबल स्पून जीरा, थोड़ा सा हींग और एक हरी मिर्ची डाली है। यहाँ पे मैंने प्याज कट कर लिए हैं, तीन से चार, उनको अच्छे से फ्राई करेंगे। तो गोल्डन ब्राउन तक फ्राई होने के बाद में इसमें मिर्ची मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा टेबल स्पून धनिया पाउडर, आधा टेबल स्पून मिर्ची, रेड चिली पाउडर, आधा टेबल स्पून हल्दी, आधा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा नमक डाला है। तो मैंने दो तीन बार करके डाला था क्योंकि मुझे समझ में नहीं आ रहा था प्यार की pyazkisabji में। और यहाँ पे थोड़ा सा भुनाई करेंगे हम अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए मैं इनको अच्छे से पहले भुनाई करूँगी। अभी क्या करेंगे, इसमें टेस्ट के लिए अच्छे से फ्लेवर को हम दही डालेंगे। तीन बड़े चम्मच में इसमें दही डालूँगी। गैस आप या तो बंद कर दीजिएगा या फिर कम करिएगा, इससे दही फटे ना और आपकी सब्ज़ी ख़राब ना हो। तो यहाँ पे लगातार आपको इसको चलाना है एक दो मिनट के लिए। तो मैं इसको कंटिन्यू चला रही हूँ जिससे ये ख़राब ना हो, दही जमे ना, लगे ना। थोड़ा सा इसमें टेस्ट के लिए मैंने मैगी मसाला डाला था, आप स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे कसूरी मेथी डालेंगे हम, जिससे अच्छा फ्लेवर आता है, टेस्ट भी अच्छा आता है। तो ये देखिए यहाँ पे इनको अच्छे से मिक्स करेंगे हम और बढ़िया यमी आपकी रेसिपी बनेगी। फटाफट से आप बोल भी नहीं सकते इतना बढ़िया खाना बनेगा। तो यहाँ पे आधा कप मैं पानी डालूँगी। थोड़ा सा प्याज को हमको अच्छे से फूलना है, फुलाना है, अच्छे से मिक्स होनी चाहिए हमारी सब्ज़ी। तो यहाँ पे देखिए मैं कवर कर दूँगी इसको। तो बीच बीच में चलाते रहेंगे हम इनको। तो आप देख ही सकते हो थोड़ा सा इसमें पानी रह गया है, तो मुझे इसको और ड्राई करना है। तो यहाँ देखिए मैं इसमें और मसाले नहीं डालूँगी, बस यहाँ पे इनको लगातार कंटिन्यू चलाते जाना है हमको। और फाइनली आप देख ही सकते हो कितनी बढ़िया कलर आया है, सब्जी आया, मसाले ने सब कुछ एकदम एब्जॉर्ब कर लिया है और बढ़िया हमारी सब्जी बन के रेडी हुई है। तो बस इसकी धनिया पत्ती से गार्निश कर देंगे और इसको फटाफट से आप कभी भी बना के खा सकते हैं और इसको सर्व कीजिएगा। मेरे बच्चे को बहुत पसंद आया था, वो, वो उसने बहुत पसंद किया था इस सब्ज़ी को। आप इसे टिफ़िन में भी रख सकते हैं या ऐसे भी नॉर्मली बना सकते हैं अगर आपको सब्जियां समझ में नहीं आ रही हैं कुछ। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये लच्छे पराठे के साथ में इसको सर्व किया था और आपके पास सैलेड हो तो और ही मज़ा आ जाए नींबू के साथ में। तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो बाय बाय, टेक केयर।